कानपूर दियाद में मोवाइल टावर से बैटरी चोरी करने का पुलिस ने खुलासा कर दिया है पुलिस ने फरार दो आरोपियों को 24 गंटे के अंदर गिर्फतार कर लिया है पुलिस की पूस्ताज में दोनों आरोपियों ने अपना गुना भी कबूल कर लिया है आरोपियों की निशान देही पर पुलिस ने चोरी की बैटरी भी वरामत कर लिये कानपुर दियाद के थान अकबरपुर के निवासी सोनू ने थाने में प्राधना पत दिया था उनकी कमपनी स्पाटर सिक्योर्टी में लगे मोवाइल टावर से अलारम बजने के आवास सुनाई दी टावर के पास पहुंचे तो उन्होंने देखा कि एक अग्याज गाली में दो लोग सवार थे वह वहाँ से भागने का प्रयास कर रहे थे जब तक उन्हें रोकता तब तक वह मोगे से फरार हो गए थे इसके बाद जब अंदर जाकर टावर को चेक किया तो टावर में 14 वैटरी गायब थी में गेट का ताला भी तूटा हुआ था थाना प्रवारी के आदेश पर सोनू की तैरीर के आधार पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया चोरी की घटना के खुलासे के लिए टीम भी घटित कर दी गई घटना का खुलासा करने के लिए जाज परताल चल रही थी पुलिस को जानकारी मिली की चोरी की घटना को अंजाम देनेवाले कानपुर नगर के सर्वेश गुपता वा आकाज जैसवाल है जिसके बाद कानपुर देहाद की पुलिस ने कानपुर नगर की पुलिस का सैयोग लेके दोनों को गरबतार कर लिया Bureau Reports IPN